Hello friends, welcome back to my channel Deep art. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज है Sunday और 12 बजे मैं अपना व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स बच्चों को मैंने दे दिया ब्रेकफास्ट। आप देख सकते हो कैसे किचन आज रुली पड़ी है, तो ये भी क्लीन करनी है। और ये देखिए घर की आज Sunday की वजह से क्या हालत हो रखी है। और इधर रूम्स देखिए, ये भी अभी क्लीन करना है। बस हस्बैंड गए हैं अभी ऑफिस, और आ, क्योंकि फ्रेंड्स वो है बिजनेसमैन, अपना घर का ही बिजनेस है, मस्टर्ड ऑयल की फैक्ट्री है, तो फिर उनको Sunday को भी जाना पड़ता है, इसीलिए देखिए तो ये सब मैं सेट करूँगी। बस बच्चे उठ उठ के टीवी देखने लग गए, उधर उस दूसरे रूम में चले गए हैं। तो फ्रेंड्स बस आ, करते हैं फिर ब्लॉग स्टार्ट।
और इसने मुझे और भी ज्यादा डरा दिया है। ये कह रहा है कि इस रेस में वर्ल्ड के टॉप रेसर्स आने वाले हैं, तो सीधी सी बात है रेस को वही जीत कर जाएगा जिसके पास सबसे तगड़ी सुपर कार होगी। मींस।
तो फ्रेंड्स देखिए Sunday को खिलारा कितना होता है, सारा हमारा शेड्यूल टाइम टेबल ही बिगड़ जाता है। हमारे मुताबिक सैटरडे Sunday तो काम मेरे मुताबिक तो बिल्कुल नहीं होता। तो ये देखिए इसको धीरे धीरे मैं सेट करूँगी। तो ये पहले बड़े बड़े कंबल हैं वो तय लगाऊँगी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये कारपेंटर से एक्चुअली चारों इकट्ठे सोते हैं, तो ना आ, बड़े वाला आ, छोटे वाला साथ ही लेटता है, तो बड़े वाले को फिर ये आ, हमें सोने में चारों को प्रॉब्लम थी, तो हमने ये आ, साइड में आ, स्लाइडर ये दीवान बनवाया था। तो ये क्या होता है, बस रात को खोल लेते हैं और दिन में इसको आ, बस फ्रेंड्स अंदर कर दो ताकि अच्छे से सफाइयाँ वगैरह हमारी हो जाती है। तो फ्रेंड्स इस रूम की बस अच्छे से मैं पहले ऊपर ऊपर से चद्दर वगैरह अपनी सेट कर देंगे और बस एक्स्ट्रा जो रजाइयाँ वगैरह है वो मैं स्टोर रूम में रख दूँगी, एक्स्ट्रा कंबल भी और जो भी हैं बस एक मैं बस जो बड़ा है डबल बेड का कंबल वो मैं इस पे ही रख दूँगी। तो बस फ्रेंड्स ये वाला रूम सेट करके और फिर हम मैं बच्चों का रूम दूसरा सेट करूँगी। और ये बाहर है जो मंजी परमानेंट लगी है, ये गद्दा मैं बस उधर लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स Sunday के दिन बस बच्चे लेट उठते हैं, लेट नहाते, लेट नाश्ता, सब कुछ ही लेट लेट ही होता है। तो बस फ्रेंड्स, ये रूम तकरीबन मेरा सेट हो चुका और बस ये दीवान इसके अंदर कर दूँगी और एक बार ये सब ऊपर का सेट कर कर फिर मैं अच्छे से डस्टिंग वगैरह कर दूँगी। और फिर एक बार मेरे को झाड़ू भी निकालनी पड़ेगी क्योंकि आज सैटरडे बच्चों की छुट्टी थी और Sunday हो गया तो इन्होंने कूड़ा रात को बहुत ही ज़्यादा कागज़ वगैरह का खिला रखा है। तो बस ये देखिए बड़ा बड़ा मैं एक बार दीदी के आने से पहले पहले बड़ा बड़ा इकट्ठा कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, वो लगी तो हुई है दीदी सफाइयों के लिए, बट ये है ना अच्छा नहीं लगता अभी कोई एकदम से आ जाता है, क्योंकि वो छुट्टी वाले दिन Sunday को थोड़ा लेट ही आते हैं, उनको पता है बच्चा, बच्चे लेट उठेंगे और लेट खाना वगैरह खाएँगे तो इतने बर्तन वगैरह जल्दी नहीं होने, तो इसीलिए घर में कूड़ा एक बार कोई आ जाए तो हमें अच्छा नहीं लगता। तो एक बार मैं बस झाड़ू सी लगा दूँगी। तो ये रूम तो मेरा फ्रेंड्स देखिए एकदम चकाचक हमारा क्लीन हो चुका। ऊपर से डस्टिंग वगैरह इधर से टेबल टूबल सेट कर दी। और ये दो जो दीवान का गद्दा था वो मैं ना इधर ही लगा देती हूँ ताकि ना रात को मेरे को इजी हो जाता है यहीं से उठाकर दीवान पर बिछाना। तो फ्रेंड्स बस इधर ये मंजी मैंने परमानेंट रखी है, जो मैं कपड़े वगैरह उतार कर लाती हूँ धुले हुए वो मैं इधर रख देती हूँ। तो ये साइड में चलो पड़ी क्या कहती है, तो ये इधर जो भी छोटे मोटे कोई कपड़े बैग वगैरह होते हैं बच्चों ने रखने होते हैं या और कुछ है तो वो भी इधर रख लेते हैं। अब बारी आ गई फ्रेंड्स दूसरे रूम की, तो इसको बस बच्चे टीवी देख रहे थे और देखते देखते वो दोनों खेलने लग गए बाहर। तो मैंने खैर भेजा था उनको कि मैं एक बार रूम की चादर सेट कर दूं, तो मैंने आपको बताया था ये भी चादर भी मैं Sunday की चेंज करती होती हूँ। तो ये भी वैसे ज़्यादा फ्रेंड्स विंटर में आ, आ, मोटी होती हैं चादरें मेरे पास और डार्क शेड में ही है, और एक तो ये ब्लू तो मेरे पास दो तीन हैं, तो फिर ये ज़्यादा मतलब इन पे दाग धब्बों का पता नहीं लगता, ज़्यादा चादरें ख़राब भी नहीं होती। जब खाना वगैरह खाते हैं बच्चे तो मैं इनको ये मैट बना रखे हैं कुछ, तो वो मैं बिछा देती हूँ। तो ये भी इसकी भी बस हाथों हाथ रूम की चादर वगैरह चेंज कर कर और इसकी भी मैं डस्टिंग कर दूँगी। ये देखिए रोज़ करनी पड़ती है हमें छोटी मोटी डस्टिंग, क्योंकि डस्ट ना।
हालाँकि सारा बंद रहता है घर ऊपर से, बट फिर भी फ्रेंड्स थोड़ा बहुत डस्ट वगैरह आ ही जाती है। तो चलो पाँच दस मिनट में ऐसे करने से कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये मैंने ऐसी बस विंटर की चादरें अब बस निकाल रखी हैं तो सात आठ हैं वो तो उनको ही बस मैं बदल बदल के बिछाती रहती हूँ। और मैंने आ, समर की सारी चादरें फ्रेंड्स अब ठंडी लगती हैं तो वो वाली मैंने उठा कर रख दी हैं कॉटन की सारी चादरें। तो ये आ, मुझे बस डार्क शेड में ज़्यादा अच्छी लगती हैं। चादरें लाइट है क्योंकि बच्चे अभी छोटे हैं तो वो बस ये सब्ज़ी सुब्जी के दाग है दाग धब्बे ज़्यादा दिखते हैं तो मैं लाइट लाइट शेड की कम ही बिछाती हूँ ज़्यादा डार्क ही लेती हूँ। तो डार्क चादर तो फ्रेंड्स हमारी चल जाती है छः सात दिन, बस मैं Sunday की Sunday चेंज कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स हफ़्ते में जैसे देखिए ये सात दिन होते हैं, इनमें हम अपने अकॉर्डिंग काम करेंगे ना अपने दिमाग से तो हमारे कोई भी चीज़ का ज़्यादा बर्डन नहीं होता। बस क्या होता है फ्रेंड्स, हर दिन अपना चुन लीजिए कि इस दिन ये करना है सब्ज़ी का, इस दिन चादरें वगैरह बदलनी है या डस्टिंग का बड़ा बड़ा काम करना है जो भी है तो वो अपा, अपने पे ही डिपेंड करता है। हम अपने अकॉर्डिंग ही आ, काम करेंगे तो हमें कोई काम करने में दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स इस रूम की भी मैं अच्छे से डस्टिंग कर देती हूँ। बस फ्रेंड्स छोटी मोटी डस्टिंग हमें हर रोज़ करनी पड़ती है आगे आगे की। और जो बड़ी डस्टिंग जैसे ज़्यादा होती है, कोई जाले जूले झाड़ने हैं या फ़ैन फून साफ़ करनी है तो वो मैं आ, कोई ऐसा डे रख लेती हूँ जैसे सैटरडे Sunday जिस दिन बच्चों की छुट्टी होती है तो उस दिन हम इजीली उस काम को कर सकते हैं। तो ये देखिए ये रूम भी मेरा क्लीन हो गया और साथ ही साथ ही मैं रूम में झाड़ू लगा रही हूँ, पहले उस वाले में लगा दी और अब मैं इस वाले में। और ये चेयर जो दीवान अंदर लगा दिया था तो चेयर को मैंने रात को बाहर निकाल दिया था, तो अब ये चेयर भी अच्छे से झाड़ पोंछ के इनको भी मैं एक बार अंदर ही लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स लगी हुई है मैट, फिर भी मेरा मेरे को तसल्ली नहीं होती सुबह सुबह मुझे जहाँ कूड़ा कुछ तो ना, ये फर्श मेरे टाइल्स है वाइट कलर में है तो इस पर कुछ भी दाग धब्बे कूड़ा पड़ा होता है तो दिख जाता है, तो फिर मेरे से रहा नहीं जाता। तो हालाँकि वो आने वाली है घंटे में, बट फिर मैंने फिर भी मैं सोचती हूँ कि नहीं नहीं घर हमारा साफ़ सुथरा हो तो आ, बस मैं फिर एक बार सुबह सुबह नहा धो के झाड़ू लगा ही देती हूँ फ्रेंड्स।
और ये आज मैंने सामने वाली मंची की चादर भी मैंने चेंज कर दी, एक बार इधर मैंने कॉटन की बिछा दी थी, क्योंकि सिंगल मेरे पास थोड़ा कम ही है विंटर वाली ज़्यादा मेरे पास डबल बेड की है तो सिंगल लाने वाली है तो वो मैं लाऊंगी दो चार दिन में। तो फ्रेंड्स देखिए कितना कूड़ा, देखिए ऐसे लगता है कि एक बार तो ना छेड़ें कि कुछ भी नहीं है। कूड़ा होता तो क्या है, बच्चों के यही होते हैं कागज़ वगैरह हो रहा है बस। ये बच्चे बस कैंची से जो ये काम करते हैं अपना स्कूल वगैरह का तो उससे ये फैल जाता है। तो फ्रेंड्स अब मैं इधर आ चुकी हूँ किचन में, झाड़ू मैंने लगा दी है। अब बच्चों की फरमाइश है आज कि मम्मा मैगी बना दो। तो मैं आज उनको बस मैगी बना के दूँगी बच्चों को। सब्ज़ी मैंने खैर दोपहर के लिए बना ली थी गाजर मटर की, पर बच्चों ने आज कहा मम्मा मैगी बनानी है। तो ये देखिए किचन का भी क्या हाल है। वो दोनों रूम तो सेट हो गए, बस ये किचन को भी थोड़ा सा मैं सेट कर कर और फिर मैं इनकी मैगी रखूँगी, क्योंकि ये सुबह मैंने इनको नाश्ता दिया था बच्चों को तो परांठे वगैरह बनाकर तो ये भी ऐसी बिखरी पड़ी है आज। तो बस मैं अंदर रूम से ही स्टार्टिंग कर दी थी मैंने करनी तो इधर मैं साथ के साथ झाड़ू लगा कर रख रही हूँ एक बार। और इधर क्यों फ्रेंड्स ऊपर की सेल्फ साफ़ हो जाती है ना तो फिर हम झाड़ू अच्छे से हमारा बार बार कूड़ा नहीं खिलरता। तो एक बार बस इसको मैं अच्छे से लाइजोल वगैरह थोड़ा सा डालकर फिर अच्छे से क्लीन कर लूँगी। बस फ्रेंड्स ये नीचे वाले फर्श की तरह ही मार्बल ये सेल्फ़ का होता है कि इस पर भी बस थोड़े से दाग धब्बे लग जाते हैं तो ये भी सारी सेल्फ़ मेरी एक तो Sunday के दिन सारी भर जाती है और ये गंदी भी जल्दी हो जाती है और क्लीन करो तो इसको ये चमक भी बहुत जल्दी इस पर आ जाती है। तो बस वो आएगी दीदी जब तक बर्तन भी मैंने सिंक में इधर साइड में इकट्ठे कर दिए और गैस वगैरह और सेल्फ़ मैंने अच्छे से अपनी साफ़ कर दी। तो फ्रेंड्स ये तो छोटे मोटे काम होते हैं, ये देखिए क्लीन हो गई। ये तो हमें रोज़ करने ही चाहिए और करने करने ही पड़ते हैं। और बस फ्रेंड्स ये थोड़ा सा बस अब ये क्लीन हो गई तो अब मैं ये लॉबी का सारा कूड़ा इकट्ठा कर कर उधर ड्राइंग रूम रह गया, वो भी थोड़ा सा बस सेट कर कर ये सारा कूड़ा इकट्ठा कर दूँगी एक जगह।
और ये ड्राइंग रूम में से भी मैं बस झाड़ू निकाल देती हूँ। बच्चों को मैंने नहला दिया दीदी के आने से पहले पहले, क्योंकि वो भी अब मेरे को अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब बच्चे फ्रेंड्स सफ़ाई के बाद नहाते हैं तो वही पैरों का पानी पानी आ जाता है और फिर सारा फर्श फिर ख़राब हो जाता है। इसीलिए सफ़ाई वाली दीदी के आने से पहले पहले मैं बच्चों को भी अच्छे से नहला देती हूँ छुट्टी वाले दिन। बाकी दिन तो बच्चे नहा के ही मतलब आकर नहाते हैं जैसे भी, पर छुट्टी वाले दिन इनको मैं बस दोपहर तक डेढ़ दो बजे तक इन दोनों को नहला देती हूँ, ताकि वो उसको भी कोई काम में प्रॉब्लम ना आए, वो अपना काम इजीली कर ले, क्योंकि आते ही बाथरूम वगैरह धोने होते हैं। तो ये देखिए खूब कूड़ा निकला है आज तो। Sunday को फ्रेंड्स वैसे भी सैटरडे Sunday छुट्टी होने की वजह से घर मेरा सारा ही एक बार तो गंदा रहता है। पर ये नहीं है अभी बस मैं उसी को ही उड़ीकती रहूँ कि आएगी, आकर झाड़ू झूड़ू लगाएगी तो ही बस क्लीन होगा। नहीं, एक बार बस मैं अच्छे से अपनी डस्टिंग वस्टिंग कर कर झाड़ू वगैरह निकाल कर बैठने जोगी जगह सी बनाती हूँ। भाई कोई आ जाए तो मुझे यही रहता है कि Sunday को कोई आ जाए तो घर हमारा एकदम से बिखरा बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। तो फ्रेंड्स पौधों में पानी वगैरह तो मैंने कल डाल दिया था सैटरडे को और सब्ज़ी वगैरह का भी कर लिया था। तो आज तो बस इतना ज़्यादा कुछ नहीं। और फ्रेंड्स मैं ये वीडियो वगैरह भी फिर Sunday को नहीं बनाती क्योंकि बच्चों के साथ ना थोड़ा प्रॉब्लम आती है, तो क्राफ्ट वगैरह की वीडियोस नहीं बना पाती। तो इस दिन सैटरडे Sunday बस व्लॉग का ही सोचती हूँ। ये देखिए बच्चों ने बच्चे खेल रहे हैं, इनको ही इसीलिए क्लीन कर कर दिया है कि ये बस नीचे ये मैट मूट इन्होंने लगाए हैं और ये इधर बाहर कपड़े भी मैंने रख दिए, ये भी मैं अब सुखाऊंगी और मशीन लगा दी थी। और ये रात वाले कपड़े सूख चुके हैं, धूप अच्छी आई हुई है सामने, बस ये उतार के तय कर लूँगी जब भी मेरे को इधर फ्री टाइम होगा। और ये जो मैंने अभी वॉश करे हैं वो वाले हमारे सूख जाएंगे क्योंकि धूप हमारी अच्छी आई हुई है, क्योंकि फ्रेंड्स डेढ़ दो बजे का टाइम है अभी। और इधर साइडों में भी जहाँ ग्रिल्स हैं वहाँ पे भी कपड़े मेरे अच्छे से आगे सूख जाती हैं क्योंकि आगे की तरफ से ही सूरज निकलता है।
पहले मैं पीछे सुखाती थी फ्रेंड्स कपड़े, पर अब पीछे घर में मेरे पीछे छाँव रहती है। दूसरे मकानों की साइड जो आस आसपास के बगल में मकान है, उनकी ओट आने की वजह से पीछे धूप नहीं आ पाती, इसलिए ये रैक मैं आगे ले आई। और बस ये सारे कपड़े इस रैक पे और सामने वाली जो भी ग्रिल्स है, इन पे मैं अपने सुखा देती हूँ। तो यहाँ बस घंट मेरे शाम तक कपड़े अच्छे से सूख जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मशीन तो मेरे को वॉशिंग मशीन रोज़ लगानी पड़ती है, क्योंकि मुझे बच्चों को तो डेली है ना कपड़े बच्चों भी ड्रेस की कॉलर कूलर ख़राब कर लाती हैं तो मशीन के लिए मैं किसी दिन भी ऐसे नहीं भी आज मशीन नहीं लगानी, मेरे को डेली मशीन लगानी पड़ती है। ये देखिए, ये कपड़े जो रात वाले उतारे हैं तो ये भी मैं बैठ कर तय करूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक बज चुका है। और ये अब बच्चों को मैं बस सारा काम हो गया तो अब इनको ही मैगी बना कर दूँगी। और इधर दीदी भी आ गई है, वो अपने बर्तन साफ़ करने लग गए। और मैं बस बच्चों को ये यीपी बच्चों की फेवरेट है तो ये मैगी मैं इनको बना के दूँगी। और मैं इसमें मटर और गाजर ही ज़्यादा डालती हूँ तो थोड़ी वेज सी बन जाती है हमारी वेज मैगी, जो कि हेल्दी मैगी। वैसे तो फ्रेंड्स रोटी के अलावा तो कुछ हेल्दी नहीं है, पर चलो बच्चों को कभी कभार जैसे दे दी हफ्ते में एक दिन। तो बस इसमें मैं बस ये सब्जियाँ ज़्यादा इनको डाल के दे देती हूँ अच्छे से मैगी को छोंक लगाकर। पनीर वगैरह हो तो मैं पनीर भी डाल देती हूँ। तो बस आज मेरा भी मन कर रहा है मैगी, बस बच्चों के साथ फ्रेंड्स आज मैगी ही खाएंगे दोपहर में, क्योंकि सुबह ब्रेकफास्ट हैवी ले लिया था हमने, आलू के परांठे ले लिए थे सुबह। बस फ्रेंड्स ये मैगी मसाला मैं थोड़ा कम डालती हूँ, क्योंकि और मैं बच्चों को ज़्यादा नमक और हल्की सी मिर्ची और धनिया पाउडर ये एक्स्ट्रा मैं डालती हूँ मैगी में। और छोंक लगा के जब सब्ज़ी की तरह इन सारी वेजिटेबल्स को करती हैं तो मैगी और ज़्यादा अच्छी बनती है।
बस दीदी बर्तन करेगी तो बस ये सेल्फ़ वगैरह साफ़ है, फिर मैं भी बैठ जाऊंगी और बच्चों को भी बिठा दूंगी क्योंकि पोछे पोछा लगाएंगे तो बीच में फिरते हुए फिर पैर लगते हैं तो वो पक्खे वगैरह ऑन करेंगे। तो इन्होंने अब झाड़ू लगानी शुरू कर दी। बस मैं भी बच्चों को मैगी देकर एक बार उनको टिका कर बिठा देती हूँ, वो टीवी देख रहे हैं और मैं अपना बाहर बैठकर कपड़े अपने जो थे रात वाले वो तय कर लूँगी। मैगी बच्चों की बन रही है। तो इतना कूड़ा नहीं निकला क्योंकि एक बार मैंने झाड़ू लगाई दी थी आपके आगे। और अब ये बस मैगी बन गई और ये मैं बच्चों को डाल को दे देती हूँ। मैं भी ले लूँगी और दीदी को भी दूँगी थोड़ी सी। तो फ्रेंड्स ये चीज़ें होती हैं ना, बाहर का खाना, फास्ट फ़ूड वगैरह, मैगी वगैरह, ये बच्चों को रूटीन में तो मैदे की चीज़ें देखो किसी काम की नहीं होती, है ना। बच्चों को पेट वगैरह की प्रॉब्लम्स हो रहा है, बट हाँ हफ़्ते में एक दिन हुआ, एक दिन बच्चों को ज़रूर अलाउ करना चाहिए, रोज़ रोज़ नहीं। तो ये दोनों बस टीवी देख रही हैं, इनको कह दिया बैठ जाएंगे ये और दीदी पोछा लगा देगी। और मैं अपनी और दीदी की भी थोड़ी सी मैगी डाल लूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए मैगी हमारी कैसी बनी है। तो ये मैंने अपनी और दीदी की डाल ली और हम सोच रहे हैं बस भी कहाँ बैठकर खाएं, तो फिर सोचा चलो बाहर धूप है, धूप में बैठ के ही खा लेते हैं। बस फ्रेंड्स मैगी वगैरह खाकर फिर हमारा ये हो जाएगा दोपहर का लंच। और मैं अपने कपड़े तय करूँगी, दीदी भी अपने काम करने लग गई, बच्चे बैठकर मैगी खा रही हैं। और बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना, मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए ओके बाय बाय। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना।